अमादमी पार्टी के विधायग सोमनात भार्ती को दोशी करा दिया है अदालत ने 2016 केस मामले में शनिवार को अपना फैसला सुनाया सोमनात भार्ती पर एम्स के सुरक्षा करमचारी से मारपीट का आरोप लगा था कोट ने इसी मामले के चार अन्य आरोपिउं को बरी कर दिया है सोमनात भार्ती को एम्स करमचारी के साथ मारपीट करने के लिए IPC की धराओं के तहद मारपीट करने, सरकारी करमचारी की काम में बाधा ढालने और सरकारी संपत्ति को नुकसान पहुंचाने के लिए दोशी ठराया गया है इन सभी मामलों में अधिक्तम दो साल की सजा का प्रावथान है आपको बता दे चार साल पहले के इस मामले को लेकर बताया जा रहा है कि सोमनात भारती दिली के पहले ऐसे मंत्री हैं जिने अधालत सजा सुनाएगी कोर्ट ने इस मामले में आरोपी बनाए गए चार अन्य लोग जगत सेनी दिलिपच्छा, संदीप, उर्फ, सोनू और राकेश पांडे को परी करतिया है साल 2016 में इम्स के मुखे सुरक्षा अधिकारी ने सुरक्षा करमचारी से मारपीट के मामले में होस का स्थाने में शिकायत दर्च कराई थी शिकायत के आधार पर पोलिस ने सोमनात भारती के खिलाफ दंगे भड़काने के लिए सरकारी संपत्ति को नुकसान पहुचाने, सरकारी करमचारी के काम में बाधा डालने और करमचारी के साथ बद सुलूकी करने की धाराओं में एफायार दर्च की थी इस खबर में फिराल इतना ही, तमाम अपडेट्स के लिए आप बने रहें One India Hindi के साथ